भारतीय बौद्ध महासभा nagpur जिला ग्रामीण समिति की ओर से हिलटैम्प कॉलोनी युवा मंच बहुउद्देशीय संगठन दवलामेटी के संयुक्त तत्वाधान में रविवार 28 नवंबर को शाम 6 बजे सैकड़ों लोगों ने बौद्ध धर्म अपनाया।
एक समारोह में लोगों को बुद्ध धर्म की दीक्षा दी गई। इस बौद्ध धर्म दीक्षा समारोह में राजनीतिक लोगों को दूर रखा गया। खास बात यह रही कि संगठन ने किसी भी राजनीतिक व्यक्ति या पार्टी को मंच पर आमंत्रित नहीं किया। इस कार्यक्रम में भारतीय बौद्ध महासभा nagpur जिला ग्रामीण के सभी पदाधिकारियों के साथ-साथ हिलटैम्प कॉलोनी के नवनिर्वाचित पंचायत समिति सदस्य सुलोचना ढोके का पुष्पगुच्छ देकर स्वागत किया गया। ढोके ने अपने राजनीतिक कार्यों को अलग रखा और क्षेत्र में सामाजिक एकता के लिए समय दिया। ग्राम पंचायत सदस्य सिद्धार्थ ढोके, हिलटैम्प कॉलोनी युवा मंच बहुउद्देशीय संगठन के उपाध्यक्ष अभिजीत घोड़ेसवार, कोषाध्यक्ष गौतम बलराम जी खोबरागड़े, संयुक्त सचिव सदस्य नंदू सोमकुवर, सचिव उपाध्यक्ष मीनाक्षी मेश्राम, कोषाध्यक्ष निरंजन पहुरकर, सचिव दीपा हमने, सदस्य संजय जीवने, मिलिंद गजबिये, भारती रामटेके सभी ने आयोजन में योगदान दिया। त्रिशरण पंचशील ग्रहण कर कार्यक्रम की शुरुआत की गई। प्रथम हिलटैम्प कॉलोनी युवा मंच की स्थापना क्यों, यह संगठन के सचिव शंकर पाटिल ने समझाया और यह भी बताया कि कार्यक्रम आयोजित करते समय बौद्ध धम्म दीक्षा लेना क्यों जरूरी है। प्रारंभ में भारतीय बौद्ध कांग्रेस nagpur जिला ग्रामीण के पदाधिकारी चंद्रशेखर गणवीर ने भारतीय बौद्ध महासभा द्वारा बौद्ध धम्म दीक्षा के लिए एकत्रित हुए लोगों के लिए धम्म दीक्षा के महत्व समझाया। कल्पना सरदार ने संविधान में महिलाओं के अधिकारों की बात की। अपने अध्यक्षीय भाषण में भारतीय बौद्ध महासभा nagpur जिला ग्रामीण के अध्यक्ष सुरेश उके ने बौद्ध धर्म की दीक्षा क्यों लेनी चाहिए, इसके फायदे और नुकसान क्या है, इसके बारे में मार्गदर्शन किया। पश्चात सामुदायिक बौद्ध धर्म की दीक्षा दी गई। धम्म दीक्षा प्रमाण पत्र भी दिया गया। BCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।